प्रशासन कई दावे करता है कि हमने रोड की उपर डामर का लेप लगा दिया और रोड के खड़े बंद कर दिये लेकिन वही डामर कुछी दिनों के बाद निकल गया और जो खड़ा छोटा था वो बड़ा खड़ा बन गया क्योंकि उपर से लेप लगाने से उसकी जो व्रत है जो डेफ्ट है वो बर गई और डेफ्ट बनने की वज़े से वो खड़ा और ज़्यादा गहरा हो गया और कई जगा पर जहां पर नीचे से गटर की लाइन जाती है उपर से सेफटी टैंक बनाया हुआ है और ढकन रख्योए वो ढकन कई जगा पर तूड़ गया है ऐसी एक गटना चोईसी स्कूल के पास कोई जहां पर एक रिक्षा चालक की रिक्षा उसके अंदर दस गई यह तो अच्छा हुआ कि रिक्षा में कोई सवारी नहीं थी जिसकी वैसे कोई घटना नहीं गटी नहीं तो कोई घटना घट सकती थी आईए देखते हैं केमरे के नहीं से किस तरह उस खड़े में यह रिक्षा दस गई है और कैसे लोग उसको बाहर निकाल रहे हैं हम निविदन करते हैं UMC कमिशनर से कि इस और ध्यान दें सिर्फ नेताओं के बरोसे रहे के कुछ नहीं होगा क्योंकि इस रास्ते से कई नेता आते जाते हैं झाल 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 झाल